दोस्तों 2021 में goverment job का ख्वाब देखने वालों के लिए एक और खुशखबरी है। The new India insurance company, जो एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडरटेकिंग कंपनी है, उसने रिक्वायरमेंट निकाला है 300 सीटों के लिए। सीटों का विवरण इस प्रकार है। एससी के लिए 46 सीट और एसटी के लिए 22 सीट है, ओबीसी के लिए इक्यासी, ईडब्ल्यूएस के लिए 30 सीट है और अनरिजर्व के लिए 121 सीट है। और जो शारीरिक रूप से विकलांग है उनके लिए 4, 3, 3 और 7 सीट अलग-अलग है, जिसमें कान से सुनने वाले, कम सुनने वाले और या फिर कम देखने वाले, इस तरीके से सीट है वो अलग-अलग दिखा रखी है। इंडिया insurance company एक भारत की जानी मानी कंपनी है, जिस तरीके से एलआईसी है वैसी ही है। और इसमें जो फॉर्म निकला है 300 सीटों के लिए, उसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो शुरू होगा 1 सितंबर 2021 से शुरू होगा और इसका अंतिम तिथि है 21 सितंबर 2021। और जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन फर्स्ट फेज़ के होंगे वो अक्टूबर 2021 तक हो जाएंगे और जो सेकंड फेज़ के एग्ज़ाम होंगे वो नवंबर 2021 तक हो जाएंगे। बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो इसमें मांगा है वो 60% मार्क्स आपके होने चाहिए, चाहे वो ग्रेजुएशन लेवल पे हो या post graduation लेवल पे हो, दोनों में से किसी में भी 60% अगर आपके पास है तो आप इस post को भर सकते हैं। और एससी और एसटी और जो दिव्यांग कैंडिडेट है उनके लिए कुछ छूट है, 55% मार्क्स के साथ वो इस post को भर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि यदि फाइनल ईयर के स्टूडेंट आप हैं और या फिर फाइनल सेमेस्टर आपका चल रहा है ग्रेजुएशन का या पोस्ट ग्रेजुएशन का, तो आप इसको भर सकते हैं, बशर्ते कि यदि 30/9/2021 तक आपको मार्कशीट दिखाना पड़ेगा, तब जाके आप इसमें फाइनल ईयर के स्टूडेंट भी इसमें भर सकते हैं। सैलरी की अगर बात करें तो स्टार्टिंग सैलरी बत्तीस हज़ार सात सौ पचानवे रुपये आपकी बेसिक पे रहेगी, लेकिन जो डीए अलाउंस वगैरह मिला के जो स्टार्टिंग जो सैलरी होगी आपकी वो साठ हज़ार पर मंथ रहेगी। और आप जो है एनपीएस सिस्टम के अर्थात रहेंगे, अर्थात आपका जो है पुरानी पेंशन आपको नहीं मिलेगी, नई न्यू पेंशन स्कीम के तहत आपको आपका जो पैसा है सैलरी में से वो अंशदान कटेगा। आयु की बात करें तो 21 साल के व्यक्ति इसमें भर सकते हैं और मैक्सिमम 30 साल के व्यक्ति इसमें भर सकते हैं। और आयु की जो गणना है वो 1 अप्रैल 2021 से की जाएगी। यदि आपकी जन्मतिथि 2 अप्रैल 1991 के बाद और 1 अप्रैल 2000 से पहले है तो आप इसको भर सकते हैं। कुछ रिलैक्सेशन भी है, जैसे शेड्यूल कास्ट के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन है और अदर बैकवर्ड के लिए 3 साल का है और जो डिसेबिलिटी पर्सन है उनके लिए 10 साल का रिलैक्सेशन है। प्री एग्जाम का पैटर्न कुछ इस तरीके का रहेगा, जिसमें इंग्लिश लैंग्वेज के 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे और 20 मिनट में आपको करना होगा, ये कंप्यूटर पे ही करना होगा आपको। और reasoning के आपके 35 क्वेश्चन होंगे, 20 मिनट आपको मिलेगा। और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के आपके 35 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से आपको 20 मिनट में आपको इनको हल करना होगा। टोटल मिला के 100 क्वेश्चन आएंगे और इनको आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे ही करना होगा।
एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो वो नॉन रिफंडेबल होगा, अर्थात एक बार आप फॉर्म भरने के बाद उसको रिफंड नहीं ले सकते हैं। और एक नौ दो हज़ार इक्कीस से इस फॉर्म को आप ऑनलाइन भर सकते हैं। एस सी, एस टी और जो दिव्यांग व्यक्ति हैं उनके लिए मात्र सौ रुपये फ़ीस है और all candidate other than S C and S T general वालों के लिए साढ़े सात सौ रुपये फ़ीस है। इसमें एक चीज़ मेंशन नहीं है कि यदि आप ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत फॉर्म भरते हैं तो आपको कितना रुपये देना पड़ेगा, ये अभी इन्होंने डिक्लेयर नहीं किया है। दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बताया कि new india insurance company में जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर के जो फॉर्म निकले हैं उसके बारे में आपको संक्षिप्त जानकारी दी। और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में साइट का लिंक दे रखा है, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। और यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।